नमस्कार 102.6 एफएम रेनबो सुन रहे हैं आप। मेरा नाम है निशा। ये है phone in programme radio doctor. आज की हमारी डॉक्टर तो स्टूडियो आ गए हैं, जल्द ही आपको उनसे मिलवाऊंगी। पर एक बात बताऊं, आप पक्का अग्री करेंगे कि देखिए, एक तरह के डॉक्टर हम सभी की फैमिलीज में होते हैं। देखो, जैसे एक छोटे बच्चे के रूप में हम इस धरती पर आते हैं ना, उनका काम शुरू हो जाता है आते ही हमारी दादी और नानी और साथ ही उनके नुस्खे, जिनकी इंपॉर्टेंस का को ना कोई भी नहीं नकार सकता है। अब माना कि वो डॉक्टर्स नहीं है, पर देखो ज्ञान तो है ना, और इतना ज्ञान आता कहाँ से है? ऑब्वियसली आयुर्वेद से आता है। इतनी छोटी से छोटी समस्या से लेकर बड़ी से बड़ी बीमारी का उपचार आयुर्वेद से हो रहा है, तो क्यों ना हम भी इस गूढ़ विषय का छोटा सा हिस्सा बन जाए। तो आज हम बात करेंगे Hyperacidity और उसके आयुर्वेदिक उपचार के बारे में। हम्म इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जानी मानी आयुर्वेदाचार्य doctor Reena Arora. Hello doctor, welcome to the studio.
Hello, thank you,
Ma'am, you are looking very beautiful in this pink sari.
thank you, thank you. <laughs>
<laughs> तो जी, ऐसा लग रहा है गाना बिल्कुल मेरे दिल की फीलिंग्स को बयां कर रहा था। आपसे मिलना, बातें करना, ऑन एयर ही मिलते हैं लेकिन मिल जाते हैं। This is 102.6 FM rainbow, radio doctor सुन रहे हैं आप, और आज की हमारी डॉक्टर मौजूद है हमारे साथ आपके सवा, सारे सवालों का जवाब देने के लिए। But the topic is Hyperacidity और उसके आयुर्वेदिक उपचार। तो मैम, सबसे पहला सवाल यही होगा, अपने दोस्तों को हम बताते हैं कि क्या है Hyperacidity और इसके आयुर्वेद में से कैसे कनेक्टेड है, कैसे इलाज किया जाता है इसमें।
जी जी। Hyperacidity को आयुर्वेद में अम्ल पित्त कहा जाता है। इसमें वात पित्त कफ आयुर्वेद में तीन दोष हैं। पित्त दोष का जो एक अम्ल गुण है वो बढ़ जाता है। बढ़ता क्यों है? जब हमारे बॉडी में ऑलरेडी एक्यूमुलेटेड पित्त है, वो हम गलत डाइट लेके, जैसे विरुद्ध आहार मेंशन्ड है आयुर्वेद में सत्रह प्रकार के, अगर हम वो डाइट्स लेते हैं, मैं कुछ एग्जाम्पल देती हूँ उसके, जैसे शेक्स पीते हैं लोग डेली, खट्टे फ्रूट्स के साथ मिल्क को ग्राइंड करके, this is very wrong combination.
और मैंगो शेक तो बहुत टाइम से इतना पॉपुलर है फैमिलीज में, आई थिंक वो भी सही नहीं है कॉम्बिनेशन।
हाँ उस हाँ उसमें अगर आम खट्टे हों तो वो तो बहुत ज़्यादा ख़राब है।
जी,
और कुछ भी ट्रेंड है आजकल, किसी भी फ्रूट को दूध के साथ शेक बना के, स्मूदी बना के, हाँ, तो हमेशा ये सही नहीं होता है।
स्मूदीज बना लीजिए। हाँ।
कुछ डाइट्स जो है क्वांटिटी गलत है, जैसे मधु और घी इक्वल क्वांटिटी में नहीं लेना चाहिए, it's a poisonous combination. और हमें अपनी जो डाइट है वो अपने प्रोफेशन के अकॉर्डिंगली भी डिसाइड करनी चाहिए कि किसी को अगर भूख कम है और वो डाइट पूरी हैवी ले रहा है, वो भी एक एसिडिटी का कारण बन सकती है, क्योंकि ये रॉन्ग कॉम्बिनेशन है।
हम्म हम्म
और अपना जैसे किसी का पेट है वो क्रूर कोष्ठ है, यानी उनका पेट साफ नहीं होता है और बहुत थोड़ा सा अमाउंट में खाना खाते हैं।
हम्म हम्म
कईयों का पेट जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे से साफ होता है और वो उल्टा है। तो ये सब चीज़ें भी। और एक इसमें एक चीज़ और बताना चाहूँगी, हृदय विरुद्ध खाना नहीं होना चाहिए। हृदय विरुद्ध यानी जो आपको पसंद नहीं है। अब इसमें एक चीज़ और भी आ जाती है आजकल के संदर्भ में, सब कुछ अगर पसंद का देखें और मैं अगर एक हेल्दी प्लेट रखूं और एक साइड पे मैं पिज़्ज़ा रखूं तो पसंद तो सारे पिज़्ज़ा ही करेंगे। तो इसलिए पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि ये हेल्दी है, अपने दिमाग से उस डाइट को एक्सेप्ट कीजिए, बजाय इसके जो दिखने में सिर्फ आपको पिज़्ज़ा या जो भी जंक फूड्स हैं, बर्गर है, चाउमीन है, ये सब नेचुरली आपको अच्छे ज़्यादा लगेंगे, बच्चों को भी बड़ों को भी इवन ये चीज़ें ज़्यादा पसंद है आजकल।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो हमें ये पहले ये नॉलेज लेनी चाहिए कि ये हमें हेल्दी डाइट लेनी है, तभी हमें एसिडिटी या और प्रॉब्लम्स नहीं होंगी।
हम्म।
तो फिर अगर हम देखें कि हृदय विरुद्ध यानी जो हार्ट को अच्छा लगे, जो हमें पसंद है, तो पसंद हमें हेल्दी खाना होना चाहिए, उसमें क्या कॉम्बिनेशन हम बना सकते हैं ये हमें देखना है।
जी।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार आदमी को खाना सामने आता है, उसका दिल पहले ही खराब हो जाता है, तो जब हम बेमन से खाना खाते हैं वो भी एक एसिडिटी का कारण है। एक संपद विरुद्ध भी एक मेंशन है। संपद यानी सड़ी गड़ी सब्जियां आप लेते हैं या फ्रूट्स ऐसे लेते हैं जो डेड हो चुकी हैं, तो वो भी एक कारण है।
हम्म।
तो बहुत अच्छा अगर खाना खाएंगे आप, एक अच्छे तरीके से बनाया हुआ, संस्कारित किया हुआ, बर्तन भी उसके प्रॉपर हों।
जी।
ये जो आजकल एल्यूमिनियम के बर्तनों में लोग खाना बनाते हैं ये गलत है, या ऐसे जैसे किसी खट्टी चीज को आप पीतल के बर्तन में रखते हैं, ये एक रॉन्ग कॉम्बिनेशन है।
हम्म हम्म। जी।
तो इस तरह से भावनाएं भी संस्कार में आती हैं।
राइट।
जब आप खाना बना रहे हैं तो आपकी फीलिंग्स कैसी हैं।
जी।
अगर आप उस टाइम किसी को अब्यूज कर रहे हैं, आप गुस्से में हैं, आप स्ट्रेस में हैं, तो वो सब वाइब्रेशंस उस फूड में जा रही हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसीलिए खाना बनाते हुए आप जिसको भी मानते हैं, गायत्री मंत्र बोलिए, कोई भी आरती बोलिए, जो मर्जी आप प्रार्थना कीजिए, लेकिन उसमें वो वेव्स जाती हैं आपकी जो दिमाग में वाइब्रेशंस चल रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। अब देखिए, आयुर्वेद सिर्फ एक इलाज करने का तरीका नहीं है, it is a way of life, जिसमें लोग अपना पूरा आ, मतलब ये ट्रांसफॉर्मेशन अब आजकल करना पड़ रहा है।
yes, ये
एक्चुअली ये ट्रांसफॉर्मेशन होना नहीं चाहिए था।
हम्म।
ये बहुत ही नॉर्मल चीजें हैं जो कि हर इंसान को पता होनी चाहिए, और किस तरह से फूड से लेके हमारी हमारी वे ऑफ थिंकिंग से लेके हमारा Hyperacidity जैसी चीज से हम ग्रसित हो जाते हैं।
हम्म।
तो और इसमें क्या-क्या है, क्या-क्या चीजें हैं, किस तरह की डाइट आपको लेनी चाहिए चाहिए और आ, किस सीजन में ज्यादा बढ़ जाता है, इससे जुड़े हुए कुछ और सवाल मेरे पास है, जवाब दे रही है। फिलहाल हमारे साथ गौतम जी फोन लाइन पर मौजूद हैं, आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं उनका क्या सवाल है। हेलो जी, गौतम जी नमस्ते।
हेलो। नमस्ते मैम, नमस्ते डॉक्टर साहब।
जी
नमस्कार जी।
पूछिए, आपका क्या सवाल है?
मैम मैं पूछना चाह रहा हूँ, कभी कभी एसिडिटी की वजह से जो ये हेडेक होता है, इसमें ये काफी पेनफुल होता है, इसका रीजन क्या होता है और इसका कोई Ayurvedic ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट है परमानेंट कोई?
हम्म। हम्म। हेडेक जो है एसिडिटी का एक सिम्टम है। यूजुअली खट्टे डकार आना, छाती में जलन होना, मुंह कड़वा लगना, उल्टी जैसी सेंसेशन होना, सिर दर्द होना, कईयों को पेट दर्द भी होता है। और अगर नीचे की साइड एसिडिटी हो तो स्टूल में भी जलन होती है या पीला टाइप का स्टूल आता है, बॉडी पे रैशेज भी हो जाते हैं।
इचिंग हो जाती है, पूरी बॉडी पे छोटे छोटे दाने भी हो जाते हैं। तो ये सब सिम्टम्स हैं एसिडिटी के। बेसिकली इसके लिए कोई एक चीज़ नहीं, एसिडिटी का ट्रीटमेंट ही बताऊंगी मैं आगे और डाइट भी बताऊंगी। उसको जब आप ठीक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ही नहीं होगा, बट अदरवाइज आप जो होगी पूरा मैं पूरा भी डाइट वगैरह बताने वाली हूँ, उसको आप फॉलो कीजिए तो ये प्रॉब्लम आपको होगी ही नहीं।
Okay, thank you ma'am.
जी जी गौतम, सुनते रहिए आप प्रोग्राम अपने और सवालों के जवाब के लिए।
ओके जी।
अभी एक और कॉलर हमारे साथ हैं।
जी।
हेलो।
हेलो।
जी जी, हेलो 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 नैना, आपको हमारी आवाज आ रही है?
हाँ आ रही है। हेलो।
जी जी जी, बताइए नैना, आप वेस्ट बंगाल से हैं?
हाँ वैसे
जी बताइए, आप क्या जानना चाहते हैं? डॉक्टर साहब सुन रहे हैं आपको।
हाँ मैं चाहती हूँ कि एसिडिटी की वजह से पेट में जलन होती है।
आपकी आवाज क्लियर है।
हाँ, पेट में जलन होती है एसिडिटी की वजह से। और क्या प्रॉब्लम है आपको?
नहीं, जब भी कुछ भी खाना खाने से ना, मतलब अगर सादा मन कुछ भी खा लेते हो ना तो पेट में जलन होती है।
हम्म
जैसे जहाँ लीवर की जगह होती है वहाँ जलन होती है।
हम्म
जब भूख लगती है तो तो
जहां पर लिवर की जगह है वहां उन्हें।
इसके लिए हाँ, भूख लगती है तो
भूख लगती है तो भूख नहीं लगेगी, लीवर की जगह में जलन होगी।
हम्म आप ज़्यादा देर खाली पेट मत रहे रहा करो और मिर्चें बहुत ज़्यादा नहीं खानी आपने, बासी खाना नहीं खाना। ये सब एसिडिटी के लोगों, जो भी एसिडिटी सफ़र करते हैं उनके लिए है ये।
हम्म हम्म
बासी खाना बिल्कुल मत खाइए। बासी खाने से तात्पर्य मेरा ये है, सुबह का रात का, रात का अगले दिन गर्म कर करके लोग आजकल वेस्टर्नाइज ट्रेंड अपना रहे हैं कि हफ्ते का खाना बना के फ्रीज कर देते हैं और फिर उसको निकाल के गर्म कर करके खाते हैं। This is very wrong. आप उसी टाइम बनाइए अगर पॉसिबल है तो, और फ्रेश खाना खाइए। और दूसरा, हाँ जी बोलिए।
नहीं, तो हम कुछ नहीं खाते हैं, हम सुबह में अंडे खाते हैं और दोपहर में चावल खाते हैं।
अंडे इतनी गर्मी में आप खाएंगे तो वैसे ही एसिडिटी होगी आपको।
तो
क्योंकि मौसम के हिसाब से भी अपनी डाइट में परिवर्तन लाना चाहिए।
हाँ, एक चीज मैं और बताना चाहूंगी। आजकल क्या है, सारे लोग एसी में बैठे होते हैं, वो गर्मी को रियलाइज ही नहीं करते कि बाहर 45 डिग्री टेम्परेचर है।
हम्म
बॉडी में सीजन चेंज होने के साथ साथ फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं, इसलिए हमारी डाइट और लाइफस्टाइल सीजन के साथ चेंज होना चाहिए। अब जैसे उड़द की पिन्नियां हैं, वो सर्दियों में मेंशन है, कोई बोलता है गर्मियों में आप उड़द की पिन्नियां खाओ?
हम्म बिल्कुल नहीं।
तो गर्मियों में ठंडे शरबत, नींबू पानी, ये सब चीजें एडवाइज्ड है। अगर आप अंडे खाएंगे तो नेचुरल एसिडिटी होगी, तो इसको बंद कीजिए अभी कुछ टाइम के लिए, इसको सर्दियों में खाइए आप।
अच्छा।
चलिए, thank you नैना, नैना हमें कॉल करने के लिए। उम्मीद है इनके सवालों का जवाब इन्हें मिला होगा।
जी जी।
सवाल के साथ अपने। हेलो
हेलो।
जी, आपका नाम बताइए।
नमस्ते, शगुफी नाम है मेरा।
नमस्ते शगुफी जी, आपका क्या सवाल है?
मैं कह रही थी जी मैं कुछ भी खाती हूँ तो मेरे पेट में दर्द होने लग जाता।
हम्म ये पेट में दर्द आपका एसिडिटी की वजह से भी हो सकता है। जब एसिडिटी को काफ़ी टाइम तक ट्रीट नहीं किया जाता है, यानी उसका इलाज नहीं किया जाता, तो कई बार अंदर जख्म हो जाते हैं इंटेस्टाइन में, तो वो कुछ भी खाने से कई बार रिलीफ मिलता है, लेकिन कई बार दर्द भी होती है। कभी आपको स्टूल में ब्लड आता है?
जी नहीं।
कभी आपने ध्यान दिया है कि आपकी पॉटी में कभी ब्लड आया हो, मतलब खून आया हो थोड़ा एक आधा बूंद या उसके साथ मिक्स?
नहीं।
नहीं। तो ये दर्द कब से हो रहा है आपको?
दर्द मतलब ये मुझे लगता है मुझे बचपन से ही है जब मैं कुछ खा लेती हूँ तो दर्द होने लगती मुझे।
अच्छा, इसके लिए मैं आपको एक दो चीज़ें बता रही हूँ। अगर आपका उससे ठीक नहीं होता है तो फिर आप किसी डॉक्टर को मिलिए ताकि आपकी पूरी जांच करवा के आपका ट्रीटमेंट करें। आप गिलोय लीजिए। मैं एक चीज़ और सभी जो लिसनर्स हैं एसिडिटी का सुन रहे हैं उनको एक चीज़ बताना चाहूँगी, खाना ना पचना भी एसिडिटी का बहुत बड़ा कारण है।
हम्म।
आप अगर सिर्फ एंटा एसिड्स ले लेते हैं, खाना आपका पच नहीं रहा है, डेली लोग उठते ही मॉर्निंग में एक एंटा एसिड्स लेते हैं, बहुत सारे लोग, ये रूटीन है।
बिल्कुल।
ये एसिडिटी को प्रिवेंट करने का या उसको ठीक करने का कोई सोल्यूशन नहीं है। खाना ना पचना उसका बहुत बड़ा कारण है। इसलिए जब तक आपका पहले वाला भोजन ना पचे तब तक आप नेक्स्ट फूड ना लीजिए।
हम्म हम्म।
मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे कोई चीज़ सड़ रही है, उसमें आप एक फ्रेश चीज़ और डाल देते हो, वो भी साथ में सड़ जाएगी। तो इसलिए उसको पहले आप प्रॉपरली बॉडी को फूड मांगने दीजिए, तभी खाना खाइए।
हम्म।
और जो आपको जैसे बचपन से अगर पेन हो रही है, इसका मतलब आपकी डाइजेशन ठीक नहीं है। आप गिलोय लीजिए अभी फॉर द टाइम बीइंग सुबह शाम, और अनार लीजिए, आंवला इंक्लूड कीजिए अपनी डाइट में, भूख लगने पे खाइए। और जो आयुर्वेदिक दिनचर्या एडवाइज्ड है सीजन के अकॉर्डिंगली, उसके अकॉर्डिंगली खाना खाइए। जो छह ऋतुएं हैं उनमें हम अलग अलग खाना एडवाइस करते हैं। तब आप देखिए अगर आपका पेट दर्द फिर भी ठीक नहीं होता तो आप प्लीज़ किसी डॉक्टर को मिलिए, क्योंकि मैं यहाँ पे पूरी हिस्ट्री नहीं ले पाऊंगी आपकी कि आपको प्रॉब्लम क्या है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी thank you.
बिल्कुल
चलिए, थैंक यू फॉर कॉलिंग. अपने अगले कॉलर से बात करते हैं।
जी,
हेलो
हेलो नमस्कार मैम।
जी, नमस्ते सर।
नमस्कार जी।
जी एस चट्ठा बोल रहा हूँ डॉक्टर साहब को भी सादर प्रणाम।
नमस्कार जी, नमस्कार
डॉक्टर साहब सारे रीजन तो आपने बता दिए क्या डर चिंता और ज़्यादा गुस्सा आने से भी हाइपरटेंशन हो जाती है और खाली पेट रहने से भी क्या ये हो जाती है ज़्यादा?
जी।
हाइपरटेंशन तो हो ही जाती है।
हाइपरटेंशन तो होती है, एसिडिटी भी होती है। आपने मेरे मेरी बात ही बोल दी। एंग्जाइटी, स्ट्रेस और अपने एक चीज और ऐड करूंगी इसमें, इनसे तो एसिडिटी होती ही है।
और दूसरा, अगर नेचुरल अर्जेस को आप रोकते हैं, मान लो आपको स्टूल का प्रेशर है, यूरिन का प्रेशर है, भूख लगी है, आप लोग अपनी जॉब्स में या मीटिंग्स में या बिजनेस में लगे रहते हैं और चार चार बजे खाना खाते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा रीजन है एसिडिटी का।
जी।
एक चीज सबको मैं रिक्वेस्ट करूंगी, पूरे इंडिया को, जो भी लिसनर्स हैं और बाकियों को भी कन्वे करो, हम सारा दिन काम करते हैं दो रोटियों के लिए, खाने के लिए।
हम्म।
अगर हमें वही खाने का टाइम नहीं है तो हम किस लिए काम कर रहे हैं? तो आप प्लीज, अगर आप इंडिया में रहते हो, आयुर्वेद को अपना के एक प्रॉपर टाइम पे अपना लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर कीजिए, ताकि हम भारत को स्वस्थ बना सकें और विश्व भी हमको देख के इसको अपनाए और स्वस्थ रहे।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही डॉक्टर साहब ने। और अगर आप अपने खान पान का ध्यान रखेंगे और किस तरह से उस चीज़ को अपने अपनी डेली डाइट में, रूटीन में लेकर आएंगे, लगातार उसको फॉलो करेंगे, तब जाकर आपके शरीर पर बीमारियों से दूर रह सकेंगे आप, उसका सही असर और पॉजिटिव असर। योगा के बारे में तो सुना ही होगा, है ना, किस तरह से पूरे हमारे देश के हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीवन की हर परेशानी छोटी और कम लगने लग जाती है।
जी जी।
This is hello doctor, मैं हूं निशा आपके साथ और हमारे साथ Dr Reena Arora मौजूद हैं, जो कि जानी मानी आयुर्वेदाचार्य हैं। आपके सवालों का जवाब दे रही हैं Hyperacidity से जुड़े हुए। एक मैसेज आया है अंकित का हमें मैम, और वो लिख रहे हैं कि मेरी जो पित्त प्रकृति है वाले इंसानों को क्या खान पान क्या होना चाहिए।
जी।
वैसे डाइट के बारे में अभी अभी और बात करेंगे।
जी।
ये जो प्रकृति है, कॉन्स्टिट्यूशन है, बहुत खास शब्द है आयुर्वेद में, इसके बारे में कुछ बताइए।
जी। यस। सात तरह की प्रकृति होती है आयुर्वेद में, तीन दोष हैं, वात, पित्त और कफ।
हम्म।
तो वात प्रकृति, पित्त प्रकृति, कफ, इन दोनों, इन तीनों को दो दो मिला के वात, पित्त, पित्त कफ और वात कफ, और एक तीनों दोष वात, पित्त, कफ।
हम्म।
तो ये जो प्रकृति है डिपेंड करता है, अगर किसी की पित्त प्रकृति है तो वो नेचुरल है, पित्त प्रकृति वाला ज्यादा प्रोन होगा एसिडिटी को, लेकिन लाइफस्टाइल मैटर करता है।
हम्म।
अगर उसकी लाइफस्टाइल अच्छी है और वायु वाला बिल्कुल गलत डाइट्स ले रहा है, रात को लेट उसमें डिनर कर रहा है, तो वो भी प्रोन हो जाता है।
हाँ।
तो ये इसलिए दोनों तरह से है, एक तो वो प्रोन तो है, बट अगर वो अपने आप को ठीक रख रहा है तो it's okay.
जी।
तो इस तरह से हमें देखना चाहिए। ये प्रकृति का वो है कि ये जरूरी नहीं कि पित्त वाले तो प्रोन तो हैं, बट वो अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं।
कर सकते हैं। और I think हर किसी को पता होना चाहिए कि उसकी क्या प्रकृति है।
यस, इसके लिए सीसीआरएस का एक सॉफ्टवेयर है, वो डॉक्टर्स को ट्रेनिंग देते हैं, तो हम भी, मैं भी उसकी मास्टर ट्रेनर हूँ, बहुत सारे डॉक्टर्स हैं।
हम्म।
आप अपनी प्रकृति जान सकते हैं, उसके बाद आपको उसके अकॉर्डिंग ही लाइफस्टाइल और डाइट सब कुछ एडवाइस किया जाता है कि ये आप फॉलो करें तो आप हेल्दी रहेंगे।
हम्म। हम्म। जी जी जी। एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त लाइन पर है, उनसे बात करते हैं।
हाँ,
हेलो
हेलो।
जी सर, बताइए आपका नाम क्या है?
इमरान।
इमरान, आपका प्रश्न पूछिए, डॉक्टर साहब is listening.
Doctor साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
डॉक्टर साहब मैं अस्थमैटिक हूँ, एलर्जिक अस्थमैटिक। मैं एंटीबायोटिक खाता हूँ तो एसिडिटी बहुत बनती है, सर में पेन होता है बहुत ज़्यादा।
हम्म, एसिडिटी जो है ना अस्थमा के साथ इसलिए ज़्यादा होती है, पित्त जिनका बड़ा होता है उनको अस्थमा के अटैक भी कई पेशेंट्स को ज़्यादा होते हैं। तो आप ज़रूरी नहीं हमेशा सब कुछ बहुत ज़्यादा मिर्चें या गर्म चीज़ें खाएं, पित्त आपका नहीं बढ़ना चाहिए। इसके लिए मैं यहाँ पे सिर्फ आपको गिलोय एडवाइस कर रही हूँ।
हम्म।
इसके अलावा आप किसी डॉक्टर को मिलिए, अपने आसपास किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर को मिलिए, वो आपकी हिस्ट्री लेके आपको बेटर गाइड कर पाएंगे, क्योंकि बिना पेशेंट देखे बताना मुश्किल होगा मेरे लिए।
तो डॉक्टर साहब एक पित्त की थैली में ना स्टोन भी है।
तो ये हाँ, उसके लिए इसीलिए मैं आपको नहीं बता रही थी, क्योंकि उसके लिए
उसकी वजह से
जी।
प्रॉपर ट्रीटमेंट चाहिए आपको।
जी।
तो जी आप अपने ट्रीटमेंट को अगर आगे डॉक्टर से मिलके ज़रूर कंटिन्यू कीजिए। जितने भी लोग खासतौर पर ज़्यादा परेशान हैं और हमें कॉल कर रहे हैं या यहाँ फ़ोन पर, तो उनको उपचार दे पाना काफ़ी मुश्किल होगा।
जी। हम्म।
एक और प्रश्न मैम, ये कर्ड, योगर्ट या फिर प्रोबायोटिक्स आजकल बड़ा नाम सुनने में आता है, हाउ कि किस हद तक ये हेल्प करते हैं Hyperacidity में?
यस यस यस। ये एक मिथ है हाँ कि कर्ड जो है वो ठंडी है, लोग गर्मियों में बहुत ज़्यादा खाते हैं।
ओह
दही की तासीर गर्म है और वो पित्त बढ़ाती है, तो एसिडिटी वाले पेशेंट्स को वो पित्त और बढ़ाएगी और एसिडिटी भी बढ़ाएगी।
ओह।
It's heavy to digest, इसलिए उसको अगर आप लस्सी बना के पिएं या तक्र पिएं, तक्र यानी छाछ पी सकते हैं आप, मक्खन निकली हुई लस्सी जो है उसको छाछ बोलते हैं, तो उसको अगर भुना हुआ जीरा डाल के आप पीते हैं तो वो कम से कम एसिडिटी कम करेगी। उसमें आप सौंठ भी डाल सकते हैं थोड़ी सी। बेसिकली मैंने पहले भी बताया एसिडिटी इनडाइजेशन से बहुत ज़्यादा होती है, तो ये डाइजेस्टिव है, इसमें फैट्स भी निकल चुके हैं, तो this is very good for acidity.
हम्म। जी जी। हाँ हाँ हाँ। मतलब दही पित्त प्रकृति के लोगों को नहीं खानी चाहिए।
बिल्कुल
और एक छाछ में मैम मुझे कंफ्यूजन हुई है कि छाछ हम बनाते हैं दही को ही पानी में चर्न करके, पानी मिला के एक्स्ट्रा या फिर ब्लैक पेपर और सॉल्ट डालकर, वो छाछ है ही नहीं, वो लस्सी है।
हाँ, वो छाछ नहीं है, वो लस्सी है। छाछ मक्खन निकली हुई लस्सी है, जब हम मलाई से मक्खन निकालते हैं तो वो छाछ है।
ओके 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 हाँ जी जी जी। ओहो देखिए मेरा खुद का एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट छाछ के बारे में क्लियर हो गया, what is छाछ एंड what is lassi.
हाँ अच्छा, दही का मैं एक चीज़ और बता दूं, अगर कई लोग ऐसे हैं जो दही के बिना नहीं रह सकते, उनको खानी ही है, तो मैं उसका तरीका बता देती हूँ।
हम्म।
उसको वो थोड़ा सा मथ ले, मतलब मद, म, मधानी से या जैसे मिक्सी में, उसके बाद उसमें सौंठ जीरा भी डाल सकते हैं।
मदानी से, हाँ।
अदरवाइज चार चीज़ें डाले बिना दही आयुर्वेद में लिखा है खाने ही नहीं चाहिए। उसमें से एक है आंवला पाउडर। अगर आप थोड़ा सा दही में आंवला पाउडर डाल सकते हैं तो that's good.
हम्म।
शहद डाल सकते हैं आप थोड़ी सी, दो तीन ड्रॉप्स देसी घी डाल सकते हैं, या मूंग साबुत दाल का पानी या वो डाल सकते हैं।
ओ। हम्म।
और दूसरा दही के लिए एक चीज़ और बताऊंगी, शरद ऋतु में जैसे जो अब आगे सीजन आएगा वर्षा ऋतु के बाद, उसमें पित्त ऑटोमेटिकली सबका कुपित होता है, तो जिनका पित्त कुपित होगा वो प्रोन होंगे हाइपर एसिडिटी के लिए भी, इसलिए उस सीजन में दही खाना ही मना किया गया है।
हाँ जी।
जी, तो मतलब अब जो ये मानसून सीजन
मानसून में नहीं, नेक्स्ट इससे जो आएगा ऑटम सीजन।
अच्छा अच्छा, ऑटम सीजन में, मानसून में खा सकते हैं, लेकिन वही जो आपने अलग अलग
यस, हाँ, मानसून में अब आपने बात छेड़ी है तो मैं एक चीज़ और बता दूंगी कि आप उसमें बिल्कुल स्पाइसेस वगैरह का यूज़ कीजिए और सूप वगैरह, मीट सूप वगैरह भी थोड़ा बहुत ले सकते हैं ताकि आपका डाइजेशन इम्प्रूव हो और आपको भूख लगे अच्छे से, क्योंकि इसमें क्या होता है सबकी भूख कम हो जाती है तो बार बार पेशेंट्स और इसीलिए डाइजेशन भी नहीं होती, तो हमारी भूख बने रहना एसिडिटी को प्रिवेंट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म हाँ हाँ। हम्म हम्म जल्दी से मैम एक प्रश्न का आंसर चाहूंगी। एक मैसेज आया है हमें और लिख रहे हैं कि अब कुछ भी मीठा खाने से के बाद ऐसा लगता है कि उल्टियां हो जाएंगी, बल्कि होती नहीं है, पर क्या ये भी एसिडिटी का लक्षण है?
जी। उल्ट हाँ, उल्टी होने की टेंडेंसी होना भी Hyperacidity का एक सिम्टम है।
ये सरोजनी नगर से हमें पूछ रहे हैं।
फिर वही बात कहूंगी, पाचन शक्ति इंप्रूव करें, गिलोय ले सकते हैं, अच्छे से भूख लगने पे खाएं।
हम्म जी डॉक्टर साहब आपके सवालों के उत्तर लगातार दिए जा रहे हैं। यहाँ पर आज बात हो रही है Hyperacidity और खास तौर पर आयुर्वेद में उसके लिए क्या क्या उपचार हैं, किस तरह की डाइट है, सीजन में हमें अपनी डाइट का किस तरह ख्याल रखना चाहिए, ये सब बातें हमने कर ली हैं। But yes, we have left with two more important questions, but पहले हम अपने कॉलर से बात करते हैं जो हमारे साथ इस वक्त लाइन पर इंतजार कर रहे हैं। हेलो।
हेलो हेलो मैम.
जी जी नमस्कार, आपका प्रश्न पूछिए।
मैम मेरे को डॉक्टर साहब से मुझे ये पूछना था कि मेरे को ना पाइल्स की प्रॉब्लम है।
हम्म
हाँ जी मैम, मेरे को पहले तो बादी थी, लेकिन अब काफी भी ऐसा था, मेरे को दो दिन बराबर पोटी में ना ब्लड आया मेरा, और मेरा मस्सा भी है मतलब, और मैं बहुत परेशान हूँ मैम, बहुत ज्यादा।
हम्म हम्म आ, ये देखिए एसिडिटी से रिलेटेड है, बट कुछ हद तक इसके कारण और भी हैं। आपको ज़्यादा बैठने से भी पाइल्स होता है। मिर्चें खाने बिल्कुल बंद कीजिए, छाछ पीजिए डेली, जिमीकंद की सब्जी खाइए और एक आग के पत्ते ले, जिमीकंद जिमीकंद एक आ, आग के पत्ते लीजिए, उसको बॉईल करके उसके पानी में आप बैठिए।
जी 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 कौन सी सब्जी बताइए आपने, कौन सी सब्जी? जी जी। किसके पत्ते मैम, किसके पत्ते?
आग आग के पत्ते
आपके?
जी, जिसमें से दूध निकलता है, जो पॉइजनस प्लांट्स ऐसे ही सड़कों पे लगा होता है, उसको धो के उबाल के उस पानी में आप टब में बैठिए, सिट्स बात कीजिए और गिलोय तो लीजिए ही।
हाँ जी हाँ जी।
इससे अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए इतना करने से तो ठीक है, नहीं तो किसी डॉक्टर को दिखाइए अपने आसपास।
मैम एक चीज और पूछनी थी, जैसे कि ये इसमें गर्म चीजें अवॉइड करनी है, जैसे ये मतलब कि नॉन वेज वगैरह, अंडा वगैरह तो खाना है।
बिल्कुल अवॉइड करना है, बिल्कुल हाँ।
हाँ, और ये और मैम ये क्या कहते हैं, बादी दालें होती हैं जैसे मोती दालें, ये सब बंद करनी है।
उड़द वगैरह कम खाइए आप, बाकी आप दिन में ले सकते हैं।
अच्छा अच्छा, दिन में ले सकते हैं मैम।
हम्म
और जो ये पराठे वगैरह भी नहीं खा सकते, क्योंकि मैं तो वैसे भी नहीं खाती, सादी रोटी खाती हूँ मैं, मैं तो बहुत हल्का ही खाना खाती हूँ मैं।
हाँ अब हम्म
हाँ मैम, हाँ मैम, मैं हाँ वो किसी ने बोला कि ना इसके ना ऑपरेशन करवाने से ठीक हो जाएगा, पर लेकिन ऑपरेशन करवाने से भी हो जाता है सुना दोबारा ये।
देखिए, हर समस्या का समाधान है, आप डिटेल में।
लेकिन आप पहले किसी डॉक्टर को दिखाइए, अभी ऑपरेशन के बारे में मत सोचिए।
ये अभी देखने में पता लगेगा कि कौन से डिग्री का है
जी जी।
हम्म हम्म हम्म
तो उसके बाद पता लगेगा कि ट्रीटमेंट से होगा या सर्जरी। इसलिए मैं तो वैसे भी सर्जरी एडवाइस नहीं करूँगी। तो बेटर है आप एक बार ये जो मैंने बताया ये कीजिए और एक बार किसी डॉक्टर को दिखाइए अपने आसपास।
हम्म। हिम्मत कभी नहीं हारनी है, डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करना है, खासतौर पर वो डॉक्टर जिनके पास बैठ के जो आपको समझे और जिनकी बातों को आप अच्छे से समझें, है ना।
बिल्कुल।
तो सुनते आप सुन रहे हैं रेडियो डॉक्टर और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Hyperacidity के बारे में। कुछ ऐसा विषय मैम जो हमारा छूट रहा हो,
डाइट्स बता देते हैं।
डाइट्स बता देते हैं। Hyperacidity की समस्या से अगर आप ग्रसित हैं तो कौन सी ऐसी डाइट है जो आपके लिए परफेक्ट रहेगी मैम आयुर्वेद के अनुसार?
जी। जौ आपको लेना चाहिए, जौ का आटा, जौ का दलिया, वीट आप ले सकते हैं, चावल भी ठीक है, मूंग साबुत दाल का सूप ले सकते हैं, मूंग साबुत दाल भी बहुत अच्छी है, करेला बहुत अच्छा है, परवल बहुत अच्छा है, पंपकिन जो है सीताफल जिसको लोग बोलते हैं वो आप खा सकते हैं, अनार बहुत अच्छा है, आंवला बहुत अच्छा है, गाय का दूध आपको पीना चाहिए, बट इसके लिए डिनर आप छः सात बजे तक कर लीजिए ताकि आप नौ साढ़े नौ दूध पी सकें। और शर्करा भी थोड़ी बहुत ले सकते हैं, शुगर जो नेचुरल शुगर है, मधु यानी शहद आप ले सकते हैं अगर शुगर नहीं लेनी, नारियल पानी भी आप ले सकते हैं।
हम्म।
और एक लाइफस्टाइल चेंज इसमें एक और कीजिए कि दिनचर्या फॉलो करें, योगा वगैरह करें, दिन में सोना नहीं है आपने, ये एसिडिटी का कारण है, गुस्सा नहीं करना, मेडिटेशन करनी है।
जी।
हम बॉडी की हेल्थ को देख लेते हैं, माइंड की हेल्थ को नहीं देखते। आजकल हर व्यक्ति स्ट्रेस्ड है, इसीलिए गुस्सा भी आता है, एसिडिटी भी होती है। जब हम खाना भी खा रहे होते हैं ना, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, या तो वो फोन पे सिर खपा रहे होते हैं या वो कहीं पे इतनी बातें करते हैं, तो तन मन होके पूरा शांति से खाना खाइए, वो पाँच मिनट दीजिए अपने बॉडी को ये इसको अन्न को ग्रहण करने के लिए।
हाँ। जी। आपका शरीर आपसे क्या कहना चाहता है, किस खाने को आपका शरीर खास तौर पर पसंद करता है, कब आपका शरीर आपसे कह रहा है कि खाना खाओ, मुझे भूख लगी है, I am hungry.
हम्म हम्म।
तो ये सब छोटी छोटी सी बातें हैं जो आपके अंदर से ही आवाज आती है, बस अपने अंदर की आवाज को सुनना है आपको। <laughs> श्योर।
अब एक चीज और मैं बताना चाहूंगी, जिसमें ये तो मैंने बताया क्या खाना चाहिए, कुछ चीजें ऐसी हैं जो एसिडिटी के पेशेंट्स को नहीं खानी चाहिए।
हम्म।
बहुत हैवी फूड्स आपको नहीं लेने चाहिए, बहुत जलन करने वाले खाने नहीं खाने चाहिए, जो मैंने रॉन्ग कॉम्बिनेशन स्टार्टिंग में बताए थे वो आपको नहीं लेने, कुलथ की दाल नहीं खानी, उड़द नहीं खानी, नए अनाज मत खाइए। आजकल कुछ नहीं, कोई लोग देखते भी नहीं है कि चावल नए हैं या गेहूं नहीं है। ये हमारे जो पुराने लोग बोलते थे ना कि पुराने अनाज खाओ, ये रीजन था वो लाइट होते हैं डाइजेशन के लिए।
हाँ। जी।
तिल नहीं खाने, फर्मेंटेड फूड्स लाइक ब्रेड, कुछ घरों में रूटीन है कि सुबह उठते ही ब्रेड खाते हैं तो फिर होती है एसिडिटी। कभी कभार आप ले सकते हैं बट रूटीन मत बनाइए। Excessive intake of curd, bowl भर भर के कर्ड खाते हैं आजकल लोग। बहुत स्पाइसी फूड मत लीजिए। बेकरी प्रोडक्ट्स भी मैं कम एडवाइस करूंगी आपको। फ्रेश फ्रूट्स आप अपनी डाइट में इंक्लूड कीजिए और अनटाइमली फूड हैबिट को चेंज कीजिए।
हम्म हम्म हम्म।
डीप फ्राइड फूड मत लीजिए। Alcohol intake should be avoided और स्मोकिंग शुड बी अवॉइडेड।
बिल्कुल। तो आपने बहुत ध्यान से सुन लिया, I hope कि नोट भी कर लिया हो। और डॉक्टर साहब, Dr Reena Arora जी हमारे साथ मौजूद हैं। एक कॉलर हमारे साथ लाइन पर हैं जो अपना सवाल के साथ तैयार हैं। आइए उनका सवाल ले लेते हैं। Hello,
Hello, good evening.
Very good evening, आपका नाम बताइए।
Doctor, good evening. I'm Roland from Delhi.
Good evening. Okay.
Uh, doctor, actually, I have a, I am a, I have a very controlled diet pattern because I exercise since my school days.
Hmm
hmm
So I'm very conscious in whatever I eat.
Hmm
So, uh, but even then, at times I get that flatulence feeling.
Okay.
Even though I have a very controlled lifestyle, for eating from outside is uh, no for me.
Okay.
Uh, total no, uh, only a few or maybe a couple of selected places.
Okay.
But um, I exercise regularly.
Hmm
But even then, at times I get that feeling of flatulence. Is drinking cold uh, stuff like not soft drinks, but like sharbat and all helpful?
hmm
Yes, it's okay, but I will like to say one thing. मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगी, ये सब आप जो कर रहे हैं ये ठीक है, लेकिन अभी भी कुछ ऐसा हो सकता है शायद आप कुछ आयुर्वेदिक दिनचर्या में कुछ ना कुछ मिस कर रहे हो।
Ji.
और एक चीज़ और मैं थोड़ा सा एडवाइस करना चाहूँगी, इसको नेगेटिव साइड पे मत लेना, Over conscious मत रहो आप,
Ji.
हम्म
Doctor, to be very frank with you, I, I was following Ayurveda, तो मेरा शुगर लेवल लो हो गया.
be free.
I was in post ICU for and then I you know mother is a doctor.
Okay,
तो मैंने नमक भी बिल्कुल कम कर दिया, मेरा सोडियम लेवल भी कम हो गया। तो मुझ, तो मुझे लोगों ने बोला आप सब कुछ खाओ, आपको कोई बीमारी नहीं है, आप क्यों अवॉइड कर रहे हो?
ये देखो आपने वही वही मैं आपको कह रही हूँ।
न्यूरो सर्जन ने बोला कि you have no restriction, don't drink alcohol.
हाँ,
I said alcohol is a no for me.
मैं आपको यही
ज्यादा conscious,
He said you can eat
कहना चाह रही हूँ,
ज्यादा
chicken, fish, anything, and you should uh, drink uh, on this uh, juices and all. Your sugar level is low, your sodium is low.
मैं आपको यही कहना चाह रही हूँ, आप ओवर कॉन्शियस मत होइए, खुश रहिए, एंजॉय कीजिए जिंदगी, फॉलो कीजिए आयुर्वेदिक दिनचर्या, you will be perfectly fine.
हम्म
Yes, doctor. So that's that was just an issue, but with change of weather problem तो हो ही जाती है थोड़ी बहुत.
बस बिल्कुल।
जरूरी नहीं है अगर विद चेंज आप लाइफस्टाइल और डाइट चेंज करें तो, बट आप खुश रहिए, दिमाग का अ, संतुष्ट और खुश रहना बहुत जरूरी है।
Yeah.
Don't be conscious.
I even eat that uh, bel पत्थर मैं सत्रह साल से रेगुलरली खा रहा हूँ. So that is very, I would say, it's a medicine for tummy.
hmm
Yes, it's good.
Known of known or unknown diseases, if you have it as a regular intake, maybe before or after your breakfast.
देखिए देखिए हमारे डॉक्टर साहब ने जो आपको चीजें बताई, एक मंत्रा दिया है उन्होंने आपको, आप उस मंत्रा को लाइफ में फॉलो कीजिए।
जी जी डॉक्टर.
I think आपकी सारी परेशानियाँ, सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएँगी। एंड मैम, अब हमारे शो का टाइम भी खत्म हो रहा है, इसी के साथ में आप चलते चलते एक बार Hyperacidity के, के बारे में क्या कहना चाहेंगी एक थोड़े शब्दों में?
जी, मैं ये कहना चाहूंगी कि आप भूख लगने पे खाइए, बासी खाना मत खाइए, ताज़ा खाना खाइए, फल जरूर खाएं डेली कुछ ना कुछ लंच से पहले, और छाछ पी सकते हैं।
हम्म
लेट नाइट डिनर मत कीजिए, इससे आपकी एसिडिटी शायद काफ़ी हद तक कंट्रोल रहेगी या होगी ही नहीं। और आयुर्वेदिक दिनचर्या को फॉलो कीजिए और रात को आप दूध पी सकते हैं अगर आप डिनर टाइमली करते हैं, वो भी एसिडिटी को प्रिवेंट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म
आंवला और अनार बहुत अच्छे पित्त शामक चीजें हैं हमारी लाइफ में, उसको इंक्लूड कीजिए। नारियल is also very good, but digestion improve कीजिए। बीच बीच में सौंठ ले सकते हैं आप।
जी।
और अपनी डाइट में एक चीज और में छूट जाएगा वो कि कुछ लोग जैसे अदरक नहीं यूज करते घरों में, वो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी है, अमृत है लिवर के लिए, तो उसको इंक्लूड कीजिए ताकि पाचन बढ़े।
हाँ। जी। तो देखिए, आप हर चीज को कॉन्शियसली खाइए, अलर्ट रहिए, ज्यादा कॉन्शियस नहीं होना है।
हाँ, खुश रहिए।
हाँ, खुश रह के हर चीज को खाना है, एंजॉय करना है और सुनते रहना है FM rainbow. Thank you so much ma'am हमारे साथ रहने के लिए, सभी सवालों का जवाब देने के लिए।
Thank you, thank you, thank you.
और हेलो रेडियो डॉक्टर में आज के लिए इतना ही। जल्दी आप सुनेंगे rainbow genius, so stay tuned with me.